नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS. महाराष्ट्र में shivsena पार्टी के नाम और चुनाव चिन्ह को लेकर लगातार जंग छिड़ी हुई है। आखिरकार ये जंग कब थमेगी, ये वक्त के साथ साथ ही पता चलेगा, जब सुप्रीम कोर्ट shivsena पार्टी के नाम और चुनाव चिन्ह पर अपना आखिरी फैसला सुना देगा। आपको बता दें कि shivsena पार्टी के नाम और चुनाव चिन्ह पर सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले को सुरक्षित कर लिया है, लेकिन दूसरी ही तरफ यहाँ पर पूर्व मुख्यमंत्री यानी कि shivsena के प्रमुख रह चुके uddhav thackeray का गुट और वहीं मौजूदा मुख्यमंत्री eknath shinde के गुट के बीच सियासी जंग लगातार छिड़ी हुई है। बीते साल जून के महीने में shivsena पार्टी दो गुटों में बंट गई। शिंदे ने बगावत की उनतालीस विधायकों के साथ और आज देखा जाए तो चालीस बागी विधायक उन्हें तमाम बड़ी-बड़ी चुनौतियां दे रहे हैं। इसी बीच यहां पर तमाम खुलासे भी किए जा रहे हैं। uddhav thackeray का साफ तौर पर कहना रहा अपने एक इंटरव्यू में कि उन्हें सीएम पद चाहिए था तो वह हमसे कहते, हम उन्हें मुख्यमंत्री जरूर बनाते। लेकिन अब देखा जाए तो यहाँ पर और भी बड़े खुलासे हो चुके हैं। दरअसल आपको बता दें कि अब यहाँ पर सामने आया है महाविकास अघाड़ी गठबंधन, जो लगातार खुद को मजबूत बनाने की कोशिश कर रहा है। इसी बीच देखा जाए तो shivsena के सांसद अरविंद सावंत ने बड़ा दावा किया। उनका कहना रहा कि जब महाविकास अघाड़ी का गठबंधन हुआ था तब uddhav thackeray ने eknath shinde को सीएम बनाने का प्रस्ताव रखा था, लेकिन उस ऑफर का sharad pawar ने खारिज करते हुए अपना फैसला सुनाया। अरविंद सावंत ने कहा कि uddhav thackeray के प्रस्ताव का विरोध करते हुए sharad pawar ने कहा कि कांग्रेस और एनसीपी में कई दिग्गज नेता हैं, मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री रह चुके हैं, क्या ये लोग एक रिक्शा चालक के अधीन काम कर सकेंगे? अरविंद सावंत का कहना रहा कि sharad pawar ने ऐसा ही सवाल उठाया था, उनके दबाव डालने पर uddhav thackeray ने मुख्यमंत्री बनना स्वीकार कर लिया। उनका कहना रहा कि sharad pawar ने कहा कि कांग्रेस में prathaviraj chavhan हैं और अशोक चव्हाण हैं जैसे दो पूर्व मुख्यमंत्री हैं, एनसीपी के पास छगन भुजबल हैं, जयंत पाटिल हैं, अजीत पवार हैं, ऐसे दिग्गज नेता हैं, तो क्या वह एक रिक्शा चालक के अधीन काम कर पाएंगे? वहीं uddhav thackeray ने eknath shinde के नाम को ही आगे किया, लेकिन sharad pawar ने आपत्ति जाहिर की, shivsena का शिव धनुष आपको ही लेना होगा। इस तरह से यहाँ पर बातें रखी गई थी। लेकिन sharad pawar जो राजनीति में चाणक्य कहे जाते हैं, अब यहाँ पर sharad pawar का क्या कुछ अहम फैसला होगा, क्योंकि uddhav thackeray ने साफ तौर पर कहा कि आने वाले समय में जो विधानसभा चुनाव होंगे उन विधानसभा चुनाव के लिए एक मुख्यमंत्री किसी महिला को होना चाहिए। तब से यहाँ पर rashmi thackeray का नाम आगे बना हुआ है, वहीं अजीत पवार और supriya sule का भी। ऐसे में देखना ये दिलचस्प होगा कि आखिरकार sharad pawar दो हज़ार चौबीस में जो महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव होंगे उन विधानसभा चुनाव में आखिरकार क्या वाकई में इनमें से किसी एक को आगे करेंगे या फिर rashmi thackeray को ही आगे किया जाएगा। इस पर आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है, ये आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।